हलो दोस्तों कैसे हैं आज हम लोग हाइट इन डिस्टेंस का अपना नेक्स्ट सेसन स्टार्ट करने जा रहे हैं आप इसला वीडियो नहीं देखे होंगे तो उसको जरूर देख लीजेगा उससे आपका बेसिक कॉंसेप्ट सारा क्लियर हो जाएगा उसमें बहुत सारी चीजे बताई हुई हैं हम लोग साइन थीटा, कॉस थीटा, टैन थीटा, सेख, कॉस थीटा, सारे के बारे में चर्चा किये हुए हैं कि उसको कैसे हम लोग डिफाइन करते हैं, कैसे उसको निकालते हैं उसमें हम लोग यह भी बताये थे कि याद करने के लिए आपको बहुत दिमाग रगा अजरुत नहीं है उसमें हम लोग एक वीडियो में लिखे थे पंडित बदरी परसाद और हरी-हरी बोल ताकि हमको याद रहे साइन कॉस्टेन कैसे याद रखा जाए क्योंकि अगर हम लोग trigonometry section पे command करना चाहते हैं दोस्त तो इन पे ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है ठीक है सारा angle का value भी हम लोग उसमें बताये थे eyeball में चुकि डाल लेंगे हम यापे आप लोग उसके एक और देख लीजेगा second video आज हम लोग बना रहे है height and distance का कुछ important questions जो है दोस्त उसको हम लोग solve कर ले रहे हैं ताकि बहुत सरे exams में इससे questions आते हैं और ये questions आपको तंग करते हैं अगर थोड़ा सा practice नहीं करेंगे समझेंगे नहीं तो फिर आपको दिक्कत होगा हाँ एक चीज बहुत important वाली बात है दोस्त आप height and distance का कोई भी question बनाएंगे figure जरूर बनाईएगा हम बार बार इस बात को जोड़ देकर बोलते हैं emphasize करते हैं कि अगर कोई भी problem हो जो word वाला problem होता है अगर हम लोग उसका photo बना लेते हैं एक rough idea हम लोग को मिल जाता है कि questions को कैसे solve किया जाएगा दोस्त तो इस पे बहुत खास ध्यान रखिएगा ठीक है एक question है एक आदमी जो है एक मिनार के उपर बैठा हुआ है मिनार के उपर बैठा हुआ है तो सबसे पहले मिनार बना लेते हैं जो-जो question बोले वैसा-वैसा करते चलिए simple एक आदमी मिनार में बैठा है दोस्त माल लेते हैं ये मिनार है ठीक है ये दमीन है मिनार है मिनार के उपर में आदमी बैठा हुआ है इसकी उचाही 100 मीटर है जो-जो बोले वो करते चलिए simple और यहां से इसका जो एंगल अव डिप्रेशन है यानि की आओनायन को नीची क्यों देख रहा है ना मिनार को उबर बढ़ेगा तो क्या होगा ऐसे देखेगा ऐसे देखेगा है ना तो एक तरफ जो वो देखता है वो 60 डिगरी के अंगल से देखता है और जैसे माल नहीं हम म देखें तो यह कितना है अरे वो 30 डिग्री के एंगल बना है यानि कि मिनार से एक तरफ एक वस्तू है यहां पर वो देख रहा है तो इसका एक तरफ देख रहा है तो यहां का जो अवनायन कोन है ये वला एक जगह 60 डिगरी बन रहा है और एक जगह 30 डिगरी बन रहा है ठीक है यानि कि यहां देखे का 30 तो यह 30 डिगरी बन जाएगा और यहां से 60 डिगरी बन रहा है तो यह 60 degree जाएगा हम लोग जानते हैं एक आंतर कौन alternate interior angle हम लोग पढ़े थे एक अगले वीडियो हम लोग सारा angle आपको बढ़ा देंगे सब angle आपको समाज में आ जाएगा तो total angle किते तरह का angle बनता है कैसे बनता है उस अब बतातेंगे यहाँ पर आप समझ लीजे फिलाला भी कि यहाँ पर यह 30 degree angle बन रहा है अब नायान कोन है यह नीचे की तरफ देखने वाला कोन है तो यहाँ पर alternate angle कारण 30 degree यहाँ पर हो जाएगा यह नीचे देख रहा है 60 degree बन रहा है तो यहाँ पर एक आंतर कोन कारण यह भी 60 degree बन जाएगा तो अब बोलता है सवाल क्या बोलता है कि मान लो यह tower के उचाई A है यह point B है यह point C है और यहाँ जहाँ tower का जो base है इसको हम D मान लेते है तो आप से question यह पूछ रहा है कि यह दोनों वस्तू के बीच की दूरी कितनी है दोनों एक वस्तू B है एक वस्तू C है मान लेते हैं एक point B है एक point C है जो भी आपको question में दिया रहा है तो दोनों के बीच की दूरी कैसे निकलेगे एक दम simple fund है दोस्त इसके हुचाई दिया हुआ है यह angle दिया हुआ है यह क्या है याद होगा हम लोग क्या पढ़े है right angle triangle में क्या पढ़ते हैं दोस्त यह hypotenious यह perpendicular यह base काओ भीया यादा या यादा गया यह hypotenious था यह perpendicular था यह base था जब तक आपको यह ध्यान में नहीं रहेगा भीया यह बनना बहुत मुस्किल है अब आप लोग यह नहीं कहिएगा कि आप दीदी कहने बोलते हैं सर खाली भाईया कहा है बोलते हैं अरे भाईया मूँव बैठा हुआ भाईया बोलना इसलिए दीदी नहीं बोलते हैं खाली भाईया बोलते हैं ठीक है यहाँ समझ यह पहले तो यह क्या है यह हम लोग perpendicular माल लेते हैं यह 90 degree की angle बनेगा ना यह 90 degree है यह angle है हम क्या पढ़े थे angle के सामने वाला हमेशा perpendicular होता है angle के सामने वाला हमेशा perpendicular होता है और angle से लगा हुआ हमेशा base होता है क्या दाया और यह हमारा hypotenious होता है तो हमको निकालना क्या है पहले यह देखिए निकालना क्या है उसके हिसाफ से sign cos 10 लगाईएगा आप बुलेगा सर जी हम यहाँ पर लगा सकते हैं सर बोलेगा हम यहाँ 10 नहीं लगा सकते हैं सर यहाँ sign नहीं लगा सकते हैं कुछ भी आप लगा सकते हैं कुछ भी आप लगा सकते हैं लेकिन condition यह द्यान रखिएगा निकालना क्या है निकालना क्या है जो निकालना होई ने काम करेंगे भाईया जाना है यहां से हमको दिल ली, तो सर बोलेंगे भाईया हम मदरास जाएं, मदरास से फ्लाइट परकड़ लेंगे, कहां नहीं जा सकते हैं, जा सकते हैं, आपका समय बढ़ेगा, आपका टेंसन बढ़ेगा, परसानी बढ़ेगी, खर्च बढ़ेगा, ठीक है, तो य 10 theta, ठीक है? तो ये triangle ले लिजे, ABD, in triangle ABD, 10 theta क्या हो जाएगा? AD, बटा, BD, 10 theta मतलब कितना हो गया दोस्त? 10, 30 degree, AD कितना है दिया होगा है? 100, और BD कितना है? मालुम नहीं. तो तेन थीटा वरा क्या होता है क्या बताया थे अपको तेन थीटा नहीं याद किये हैं नहीं याद किजे कर तो परीच्छा में किसको नोगरी चाहिए हमको मेरा दिन लद गया बाबू आपका बारी है याद किजे बीडी वरा कितना हो गया क्रोस मल्ड भी कर दीजे बिड़ी अपॉन 100 अपॉन रूट 3 इसमें क्या होगा बाबू 10 थीटा बराबर इसमें थीटा यह परपेंडिकलो जाएका रहे बेस हो जाएका ना क्या निकलेगा भाईया AD अपॉन DC, 10 थीटा मतलब 1060 AD कितना है 100 DC कितना है भाईया, मालूम नहीं DC निका लिए, DC मने district collector, बनना है न अरे बन्जा भाईया, लड़ू लेके आना कम से लड़ू खिला देना 1060 मने root 3 100 अपॉन district collector देखिए, district collector ठीक है, तो district collector साब कितने हो जाएंगे, 100 बटा root 3 ऐसे मत बुलेगा, ने तो बुलेगा district collector साब कि हमको 100 बटा root 3 बूलता है नाम रखा जाएगा उनका 100 बटा root 3 तो अब क्या हो गया BC ब्राबर क्या हो जाएगा BD प्लस district collector तो BD कितना हुआ? अरे बही, यहां root 3 बना दिये हैं, देखिए, आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं ना cross multiplication है भाई यहां root 3 नहीं होगा गज़ाब आप लोग भी हैं यार बताते नहीं है सर जी आप गलती कर दिये हैं यहां देखिए, cross multiplication करेंगे तो BD ब्राबर 100 root 3 और यहां पर करेंगे तो क्या हो जाएगा? DC अधर मैं cross जाएगा तो 100 बटा root 3 BD कितना हो गया? देखें, क्रेक्टर साब गलती हो गया है DC 100 root 3 अब इसको ले लीजे कितना हो जाएगा? LCM ले लिए तो 100 गुना 3 जोड 100 300 और रिक 400 बटा root 3 एंसर हो गया? देखिए, कभी भी ऐसे एंसर नहीं छोड़िएगा यहाँ पर एक बहुत काम का चीज़ बताते हैं आपको कभी भी जब बटा में root वाला कोई भी अंक रहे तो उसको ऐसे नहीं छोड़ा जाता है आपका question क्या दिया रहे exam में? option क्या दिया रहे? यह अलग मसला है लिए इन कभी भी ऐसे नहीं छोड़ने कोश कीजिएगा अगर आप ऐसे normally solve कर रहे हो आप class 10 का problem solve कर रहे हो तो आप कम से कम बच्चे लोग ऐसा जरू देखिएगा ऐसे नहीं छोड़िएगा इसको rationalize कर दीजिएगा ठीक है? rationalize करके ही answer लाईएगा बटा में रूट मत रखिएगा तो इसको rationalize कैसे करते हैं भाईया? तो 400 उपरो रूट 3 से गुना कर दीजिए और नीचुहूं रूट 3 से गुना कर दीजिए कोई फरक पड़ेगा? नहीं ना? रूट 3, रूट 3 काट दीजिएगा एक बचेगा, कोई दीकत नहीं तो यहां रूट 3, रूट 3 कितना हो जागा? तीन, तो 400 बटा 3 400 रूट 3 बटा 3 अब समझ माया? अब ऐसे कीजिएगा तो बात बनेगा अब इसमें भी अब ऐसे कर दीजिएगा इससे बढ़िया तो आओ एक कदम बढ़ लेजिए तो रूट 3 का बैलू पूट कितना होता है? 1.73 हम लोग लेते हैं, रूट 3 का बैलू कितना लेते हैं? 1.73 लेते हैं, दूए अंग तक ले रहे हैं, बेसी नहीं लेंगे कोट रूटा लंब बनाएगा अब सवाल मोतना डीमांड करेगा तब ना? इसों केतना लिख सकते हैं? ध्यान दीजे, 400 गुना 1.73 अपॉन 3 गुना कर दीजे, इसको कितना हो जाएगा? यह दू अंख है, यहाँ पर भी दू अंख है, डेसीमर हटाएगा तो कितना हो जाएगा? यह गुना 100 हो जागा जी, 100 सुना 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 कर गया ना? अब गुना कर दीजे, 4 से, तो चर्तिया इबारा की दू हाथ में 1, सचो को 239 की 9 हाथ में 2, 4 दू छो बटा 3, इसको अब भागा दे दीजे, तो 3, 2, 6, 3, 3, 9, डेसीमर लगाएंगे, 3, 6, 18, इतना मीटर, एंसर, क्लिर हुआ, यह देखे, यह वाल सवाल जो था, क्लास 10 का था, ठीक है? क्लास 10 का सवाल है दोस्त, इसको बढ़िया समझ लीजेगा, सवाल बहुत सींपल है, बहुत, देखे, सवाल कोई भी कठीन नहीं होता, आपको एक चीज़ा बताते हैं, कठीन और इजी का डिफनीशन क्या होता है? आप बताते हैं, अरे बाप, बाप सर, सवाल बड़ी भारी है सर, ठीक है, बहुत अच्छा बात है, सवाली तो बहुत हलका है, सर, तो हावा मोड़ा देंगा, चुटकी बजाएंगे तो उड़ जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़ी हैं बात है, कोई भी सवाल भारी और हलका कब होता है, मालू मैं आपको, जब आपको समझ में आता है, तब उख हलका हो जाता है, जब समझ में नहीं आता है, तो भारी हो जाता है, सब आपके दीमाग का खेला है, थोड़ा सा ध्यान दे दीजेगा, तो हलका हो जाएगा, नहीं दीजेगा, तो भारी हो जाएगा, तो हम लोग का दिमाग भगवांजी itam same तो आप सयंटिस्ट बन जाईएगा तो आप साइंटिस्ट अमने प्रॉपम इसले कब अगला प्रॉलम बता है दोस्त दोस्त इसके स्क्रीन सोट ले लीजिएगा कोश्चन आपके स्क्रीन प्या जाएगा ठीक है दूसरा सवाल यह बोलता है कि एक सेड़ी है यह भी आपका क्लास्टेन का यह कोश्चन है दोस्त बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है एक बुक में देखे थे किसी कॉम्पटिशन में आया हुआ था इसी टैप अकोश्चन था बिल्कुल सेम टैप अकोश्चन हम आपको बता रहे है एक सीड़ी है एक रोड है ठीक है मान लेते हैं कि यह रोड है यह रोड है ठीक है यह रोड है ठीक है अब सीड़ी एक यहां प पर ऐसे टिकी हुई है तो यहां पर कैसे लगी हुई है माल लिजिए कि यह किसी की छत पे लगी पड़ी है किसी की छत पे लगी पड़ी है तो छत से इसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन यानि उन्नायन कौन जो बन रहा है यह माल लेते हैं बेस है सडक है सडक का बेस है तो जो तो एंगल ऑफ एलिवेशन है ये जो है माल लेते हैं साथ डिगरी के एंगल बन रहे है और जब इसी सीड़ी को अब भया दोनों तरफ घर है ना इधर से उठा का इसे ऐसे पलट दिये होता नहीं है हम लोग अपने घर में सीड़ी को जब होता है तो इधर से उठा के हिलाते है यह लमान लेते हैं का है खिड़की है ठीक है अई छत है अब फोटो हम बनाए ना भाई तनी उनीस बिसमा नहीं होगा बरदास्त कर लिजगा अब यहां पर साथ डिगरी है यहां पर कितना बन यह है 30 डिगरी हिलाए नहीं है पॉइंट नहीं पर है ठीक है अब सीड़ी का जो उचाई है ना सीड़ी का जो लमबाई है इनने 30 मेटर दिया हुआ है कितना दिया हुआ है 30 मेटर तब बोलता है सवाल कि सड़क की चोड़ाई निकाले है सड़क की चोड़ाई मानने A, B निकालना है A, point D मान लिजे इसको E मान लिजे, इसको F मान लिजे देखिए, आपको कुछ भी बोला जा सकता है question में, उसको सड़क बोला जा सकता है घर की चोड़ाई बोला जा सकता है, एक तरफ घर में एक तरफ दीवार पर लगा है, दूसरा खिड़की में लगा है कहीं पर भी ठिका दिये हैं किसी भी तरह का इस तरह कोशन जब आए तो करना क्या है निकालना क्या है बेस निकालना है ठीक है आपको छट या फिर खिड़की कुछा इससे कोई फरक नहीं पड़ता है आपको निकालना क्या है सीड़ी का नमबाई दिया हुआ है एंगल दिया हुआ है आपको निकालना है याद होगा, पीछला कोशन में हम लोग अभी क्या बोले थे कुछ भी हो, जो दिया रहे, उसको यूज करना है आप बोलेंगे, साइन कॉस्टेन कौन से लगाएं तो आप देखिए, जरुवत क्या है हमको जरुवत क्या है, यहाँ पर इवला निकालना है इवला क्या है, इस एंगल के लिए देखे इवला क्या है, बेस है इवला एंगल के लिए, इवला एंगल के लिए देखे क्या है, यह बेस है, यह को बेस है clear है इक क्या दिया वो इक क्या है मान लेते हैं कि राइट एंगल ट्रेंगल हो गया क्या हो गया राइट एंगल ट्रेंगल सम कौन तिर्भूज हो गया न जी सम कौन तिर्भूज में इक क्या है बेस पर का एंगल है इक क्या है कर्ण है इसके सामने कहेंगे ले लंब हो गया इसके सामने कहेंगे लंब हो गया इधार हो गया इक कर्ण हो गया तो अब आपको निकालना कहा है आधार निकालना है दोनों में कर्ण दोनों में दिया हुआ है और यह उला कौन दोनों में दिया हुआ है तो अब आधार और कर्ण के बीच में कौन से relationship है बताइए तो आधार और कर्ण के बीच में कौस वाला relation होगा याद न पंडित बदरी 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 लाल चौरसिया तो बदरी हरी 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 मनें कर्ण हैपोटेनियस तो base और hypotenuse के बीच में cos होता है इभी ट्रेंगल में निकालिए in triangle adce ade में का होगा cos theta बरबर का होता है base upon hypotenuse ad upon d e cos theta मने का होगया cos 60 बराबर ad मने का है मालूम नहीं ade मने 30 cos 60 मने का होता है बुलिए बुलिए 1 by 2 याद आया कासी कहते cos 60 क्या होता है sin 60 का जो इधर से चलेंगे तो इधर से लोटेंगे भी न जी जो cos 30 होगा cos 60 हो जाएगा याद आया cos 30 के तो sin 30 कितना होता है sin 30 एक बटा दू होता है तो cos 60 कितना हो जाएगा एक बटा दू आप लोगो चार्ट बढ़ियां से याद करना पड़ेगा अरे उठ चार्ट नहीं भाई छोला चार्ट नहीं उठ जो हम बनाया था इज़े इज़े sin cos 10 का 0, 30, 45, 60, 90 वाला चार्ट वाला चार्ट याद कर लीजेगा अरे वे सार नहीं AD upon 30 क्रॉस माल लीजे AD बढ़र क्या हो जाएगा 30 बटा दू 15 15 मीटर ठीक है बुझाया अब री वाला ट्रेंगल देख लीजे इन ट्रेंगल B, D, F B, D, F में क्या निकालना है इसमें भी वही निकालेंगे cos निकालेंगे दोस्त cos theta upon क्या हो जाएगा db upon df तो cos कितना हो गया 30 बराबर db df कितना है भी या df 30 है 30 है ना हाँ ठीक है अब cos 30 कितना होता है याद किजिए जो cos 30 होगा sin 60 होगा sin 60 बने root 3 by 2 root 3 by 2 बराबर db बटा 30 तो db बराबर क्या हो जाएगा cross model करने लिजे ना तो 30 root 3 बटा 2 2 से कटेगा तब 15 याने कि 15 root 3 अब यहां निकाल लेते हैं अब a b बराबर का होगा a b बराबर का होगा जी बोलिए ad plus db अरे बोलिए न फटा फट फट वहाई यतना टाइम नहीं है 15 प्लस पंदर रूट 3 काईगा अगला सवाल बनाना है जल्दी जल्दी अगर question में root 3 का value दिया रहता है बहुत सारे questions में slow 3 का value आपको 1.73 लेना है और बहुत सारे question में नहीं लिखा रहता है आपको क्या करना है अपनी सुविधा के हिसाप से अपना answer पहले देख ली जेगा options में क्या दिया हुआ है root मेही answer है root 3 के value में answer दिया है well and good, अगर root 3 के value में answer नहीं दिया है, तो उसका value 1.73 अप लगा लीजेगा, ठीक है क्या कीजेगा, root 3 के value 1.73 आप use कर लीजेगा अगर answer में नहीं दिया है, तो ठीक है, अगर दिया रहे तो root 3 के use कर लीजेगा जैसे आपको question में answer दिया रहेगा वह ऐसे आपको use करना है मान लेते हैं कि नहीं दिया हुआ है मान लेते हैं हम नहीं तो यहीं पर answer हो जाएगा ठीक है नहीं तो कर लेते हैं यहीं पर एक answer हो सकता है हम आपको second बना के दे रहे हैं आपको तो यहाँ पर क्या किजेगा गुना 1 प्लस 1.73 कितना हो जागा 15 गुना 2.73 तब गुना करजेए 15 से 15 यह 45 यह 5 हाथ में 4 पाचोता से 105, 49, 10 15 यह 30 40.95 मीटर ठीक है? आपका answer या तो यह हो सकता है या तो यह हो सकता है गुना देख लिजएगा भाईया ऐसे ऐसे कर होगा या तो यह answer होगा ने तो यह answer होगा है ठीक है? अगला सवाल बना लिए जाए देखें question समझिएगा figure बनाईएगा put put बनता है figure नहीं बनेगा सोचते रहें कई से बनाईए कई से बनाईए कई से बनाईए गल्ती होने का चांसे से बढ़ जाएगा figure बनाईएगा question पढ़िएगा question आपको मिल जाएगा screen पे देखें ठीक है? screen shot ले लिजेगा question इस screen पे होगा आप समझिएगा पहले अपने से बनाने का ट्राई किजिएगा हमें इसा याद रखेगा पहले खूद से बनाना देख के उतारना नहीं है पहले खूद से बनाना है नहीं बने तो देखना है clear है? चलिए एक बंदर है अभी मत पूछेगा सर बंदर कहाँ जा गया है? सवाल सुन लीजिए मज आएगा सवाल बहुत अच्छा है conceptual question है एक बास है बास सीधा है ठीक है? जमीन है ये बास सीधा है एक बंदर जो है यहाँ पर है अब बंदर का फोटो तो नहीं बना सकते हैं समझ लीज़े इसे ही बंदर बना देते हैं ठीक है इसी बंदर को इसी बंदर का इसे आख होगा अब यहाँ से जो देख रहा है यह है 30 दिग्री तो यह वन एंगल कितना हो गया? 30 दिग्री ठीक है? बंदर यहाँ से देखा तो कितना लगा? उसको 30 दिग्री का और न forefront को है मतलब इंगल फ्टीप्रेशन अब बंदर क्या बोलता है कि हम यह थोड़ा सा और उपर चड़ जाता है यहां से बंदर चाड़के यहां पहुंच जाता है ऐसे पगड़ लिया इसका आख है इसे पुझी यह अब यहां से जब बंदर देखा यह कितना दूरी हो गया भाईया यहां तक आठ मीटर अब यहाँ से जब देखता है आव नायान कौन तो यह हो जाता है 45 डिगरी अब यह हो गया 45 डिगरी ठीक है 45 डिगरी तब बोलता है सवाल अब क्या आपसे मांगता है कि यहाँ से यहाँ का दूरी कितना है इस बास के जड़ से इस वस्तु की दूरी कितनी है तो ये दूरी ये वहल आपको निकालना है भाईया मुझे और सब को मान ले इसको A बोल दीजे इसको B बोल दीजे इसको C बोल दीजे इसको D बोल दीजे ठीक है आपको A भी निकालना है यानि कि बास के जड़ से इसकी दूरी कितनी है यह आपको निकालना है यह दोनों दूरी अब आपको करना क्या है पहले एक वर यह वाला ट्रेंगल लीजेगा और एक वर उपर की वाला बंदर का ट्रेंगल लीजेगा निचल की बंदर उपल की बंदर दोनों बंदर का आप triangle से इसका निकालेंगे अब आपको करना क्या है ये दिया हुआ है 8 मीटर दोनों condition में आपको ध्यान दीजेगा क्या क्या आप करेंगे तो आपका answer आ जाएगा वहले ये वहला triangle में लीजेगा ये वहला उपलर triangle में ये वहला दोनों दुरी बराबर होगी हमेशा ठीक है इसका बंदर का जो यहां से यहां तक जो है ना यह एक्स मीटर है मान लेते हैं देखिए इस कोश्चन में बहुत सारा कोश्चन पूछा जा सकता है अगर ऐसा कोश्चन अगर आपके पास आता एक्जामे यह पूछेगा बंदर इतनी उचाई पे था यह भी कोश्चन हो सकता है यह भी कोश्चन हो सकता है आपको दोनों बनाने आना चाहिए चलिए पहला लेते हैं यह जोटा वला ट्रेयंगल में ठीक है दोस्तों व्यसक्स को से अपराई एंट्रैंगरल एे ओवी सी रेंगे अब देख़ीए का होता है आए वीटा सब्सक्राइए अब सो और सब्सक्राइब कुलरिय उ Okejee मिले शोटा खलंद थी ऐद को निकालना क्या दुनों निकालना भाईया तो 10 थीटा लेंगे आप जानते हैं यह परपेंडीक लोर रही बेस सामने वला एंगल के सामने वला का हो जाता है यह तो 90 तीगरी होगा ना तो क्या लेंगे 10 थीटा 10 थीटा बराबर क्या हो जाएगा? A C अपॉन A B क्या हो जाएगा? 10 थीटा कैसे निकालना भाईया? 10 30 लेना है 10 30 बराबर A C, A C कितना है? X है ना? यहां X लिख दीजिए और नीचे बला को A B लिख दीजिए तो 10 थीटा का मतलब कितना होता है? 1 भाई, रूट 3 कितना होता है भाईया? याद कीजिए जड़ा तो 10 30 कितना होता है? 1 भाई, रूट 3 होता है? कि रूट 3 होता है? कितना होता है? बताइए साइन बटा कॉस का सिख थे? अहो महराज 10 थीटा बराब का होता है? SIN THETA बटा COS THETA होता था झी अब 30-30 है न जी गा जब महराज आप लोग कर देते हैं तो 30-30 SIN THETA कितना होता है SIN THETA वटा COS THETA SIN THETA का मतलब क затना हो गया एक की बटा दू गर COS THETA मतलब ROOT 3 by 2 2 से 2 कोड़ गया, कितना बचा है 1 by root 3 जब महराज आप लोग कर देते हैं तो दियान रखिए नहीं याद रखिए का तो काम चलेगा तो 1y root 3 x बटा a b ठीक है? अब cross mode भी कर लिजिए तो का निकल गया? a b बराबर root 3 into x अब बुझाया कुछ a b निकल गया कितना आया? root 3 into x clear है? अब उपर की बंदर पकड़े? तनी बंदर नाच बंदर पता है दोस्ट जब हम लोग छोड़ा थे न तो बंदर नाचाने वला दा था आज मंगल काल मंगल मंगले मंगल बागे नहीं बोलेंगे दोस्ट बड़ी खराब बोलता था खर मंगले मंगाल हम लोग करेंगे अभी a, b, d का बनाएंगे? ट्रेंगल a, b, d अरे c लिखा गया हो d a, b, d उपर की बंदर ले रहें दोस्ट इसमें का होगा? फिर लेंगे में टेन थीटा ना लेना होगा टेन थीटा बराबर d, a का होगा हो? d, a बटा a, b अब टेन सीटा कितना होगा? 10, 45 है ना हो d, a मने d, a कहां गया हो? यह, x प्लस 8 और a, b a, b अब का निकाले हैं? यहां देखिए root 3x 10, 45 कितना होता है? अरे महराज इक पर पॉढ़न लीजिए बढ़िया से ठीक है? क्रोस मुल्ब करते हैं यानि की root 3x बढ़र x प्लस 8 clear? तो यहां से जो non-variable वाला साइड है उसको एक दरफ कर लेते हैं root 3x माइनस x बढ़र 8 x कॉमन ले लीते हैं root 3-1 into x बढ़र 8 क्या कीजेगा? x निकाल ला है ना दोस्त तो x बढ़र का हो जाएगा? 8 बटा root 3-1 ठीक है? अब क्या कीजे? इसको solve कर दिए तो solve करने के ले का सी खहते हैं आपको? का सी खहते हैं? बोलिए जब नीचे में root रहता है तो उसको rationalize कर देते हैं क्या करते हैं? rationalize करते हैं rationalize कैसे करेंगे? जो नीचे रहता है ना उसको उल्टा से उपर नीचे गुना कर दिए 8 अपॉन root 3 minus 1 है ना? देखें रूट 3 minus 1 है अब इसी के उल्टा से तो क्या कर दिजेगा? root 3 plus 1 और root 3 plus 1 अब ऐसा काहे किए यह आप से पूछे सरी सा काहे कर दिया आप तो हम नीचे से root हटाना चाहते हैं तो नीचे से root कही से हटेगा? हम A minus B और A plus B आपको याद होगा एको फर्मूला कौन फर्मूला होता है भाया? यहाँ फर्मूला देख लिख देते हैं A square minus B A square बराबर A plus B into A minus B अब यहाँ देखिए अब दिख रहा है ना? इसको A मान लिजे, इसको B मान लिजे A minus B और A plus B A minus B और A plus B दिख रहा है आपको? इस दुनों को यहाँ लग देखा देखिए क्या हो जागा? A square minus B square A square करेंगे तो 3 हो जागा 3 minus 1 खतम होगे नीचे से अब बुझाया कुछ? तिसको क्या करेंगे? 8 root 3 plus 1 upon 3 minus 1 हो गया ना? इससे चलिए एक line और लिखे देते ने तो आपको समझ में नहीं आया तो फिर आप बुलेगा सर जी तो बनाया तो थे लेकिन बुझाया अब नहीं किया लेखे बुझाने वाला काम कर देते हैं 3 minus 1 क्या हो गया? 8 अब यहाँ देखिए अब क्या बुले थे आपको? root 3 रहेगा तो 1.73 ले लीजिएगा 3 minus 1 से गया 2 2 चोग के 8 तो 4 गुणा 2 प्लस 7 3 ठीक है? तब इसमें गुणा कर दीजिए 4 ती यह 12 के 2 हाथ में 1 सचोग 28 से कुन 30 के 9 हाथ में 2 4 नहीं 8 हाथ 2 10 10.92 काची में है भया मीटर है ना मीटर एक्स का वैल्यू आ गया ठीक है? अब आपो क्या बोले? कि आप तो इसके पूछ सकता है आपका एक्जाम है तो इसका पूछ सकता है आप इसका निकाल लिए ठीक है ना? अब देखिए कि अगर आपसे पूछे A B का निकालने तो A B कैसे निकालने गा? A B देखिए यहां पर लिखा हुआ है ठीक है? A B अगर यहां लिखा हुआ है तो हम A B अगर निकालना रहे है तो का निकालेंगा A B? रूट 3 X है रूट 3 इन्टू X है तो रूट 3 इन्टू X कितना आया? 10.92 आया ना दोस्त? अब इसको गुना कर दिजे 1.73 गुना 10.92 इतना भी आप छोड़ सकते हैं 10 इसको आप इतना भी लिख सकते थे 10.92 रूट 3 मीटर यह भी हो सकता था ठीक है? हम इसको थोड़ी सुन गुना कर दे रहे हैं चाहिए तो आप गुना भी कर सकते हैं कोई दिकरत नहीं है तो इसको गुना कर लिजे गुना करने के बाद जो एंसर आएगा लिख दीजेगा तो कितना हो जाग गुना कर दिएगा तो 1092 और 173 गुना कर दिजे इसको 3, 2, 6, 9, 37, 23 3 एक कहीं 3 7, 2, 14, 4 हाथ में 1 9, 63, 64 और 7 है कहीं 7 अब फिर क्या हो जाएगा? 2, 9, 0, 1 6, 7, 4, एक हाथ में 1 8, 9, 9, 15, 13, 8 हाथ में 1 7, 8, 1 1, 2, 3, 0 18, 8, 9 जो कितना लिख सकते हैं? 18, 8, 9 मीटर ये भी एंसर हो सकता है आपको जो मर्जी आप एंसर लिख सकते हैं ख्लिर हो गए दोस्त? इसके स्क्रीन सोटर लिजेगा कोशन आपको मिल जाएगा स्क्रीन पर अब क्या कीजेगा? थोड़ा आपके पाज जो बूख होगा घर में उस पर प्रैक्टिस कीजेगा फिर हम लोग अगले वीडियो में में दोस्त कुछ नय सेक्सेंस के आप मिलते हैं ठीक है? थैंकियो दोस्त